स्वयं मंत्री मदन सहनी के मुंह से सुनिए आप लोग क्या कहते हैं।
हित में एक नहीं अनेकों काम करने का काम किया है। तो हम लोग आइए और आपके बारे में हम लोग इतना बता देते हैं। एक बात हम लोग आग्रह करेंगे, पैसा कम हो या ज्यादा हो, हमारे नेता दे रहे हैं, हमारे मुख्यमंत्री जी दे रहे हैं, लेकिन बात अगर आप लोग दूसरे के फेर में पड़ जाते हैं, यह कहीं से भी उचित नहीं है। हम लोगों ने हड़ताल पर जाने से पहले बुला के कहा था कि आप लोग हड़ताल नहीं कीजिए। निश्चित रूप से इस बार कहीं न कहीं हम लोग को जानकारी है, उस विभाग के मंत्री हैं, आप लोग का मानदेय बढ़ेगा, लेकिन इन लोगों ने बात नहीं माना। उसके बावजूद भी हमने विभाग में कह रखा था कि एक भी चयन मुक्त नहीं करना है, और एक महीने तक हम लोग के विभाग के भी पदाधिकारी चयन मुक्त के पक्ष में नहीं थे। उसके बावजूद भी कुछ चयन मुक्त हुए और पूरे बिहार में बीस हजार सेविका का चयन मुक्ति हुआ। हमने अभी हाल फिलहाल पाँच सात दिन पहले माननीय मुख्यमंत्री जी से कैबिनेट में आग्रह किया कि जितने भी चयन मुक्त हुए हैं सबको माफ करके फिर से बहाल कर दीजिए। और सिर्फ हम ही नहीं कहे, बल्कि वहां मौजूद जितने भी मंत्री थे, सीनियर से सीनियर मंत्री, सभी ने कहा माननीय मुख्यमंत्री जी जो काम करने जा रहे हैं वो हम यहाँ से अभी नहीं बोल सकते हैं, लेकिन आप समझ लीजिए कि जितना आप लोगों ने सोचा होगा उससे बेहतर आप लोगों के लिए व्यवस्था होने जा रहा है। और आपको यह भी बता देते हैं कि सभी जिला से दो से तीन दिन के अंदर में आप लोग को बुलाहट होगा, भले दो चार ही लोगों को बुलाहट हो, प्रत्येक जिला से माननीय मुख्यमंत्री जी बुलाएंगे और आप लोग से बात करके आपके हित में जितने भी अच्छे काम हो सकते हैं वो करने के लिए जा रहे हैं। इसलिए आप लोग निश्चिंत रहिए। आप लोग आए हैं तो डॉक्टर नीलांबर चौधरी जी के जयंती समारोह में आए हैं, तो उन्होंने तो बहुत कुछ किया है, तो यहाँ से आप लोग निराश होकर नहीं जाइए, खुशी मन से जाइए। जितना सोच के आए हैं उससे ज्यादा लाभ आपको मिलने वाला है। इतना ही बात कह करके और फिर से आप सभी का हम लोग अभिवादन करते हुए अपनी वाणी को यहीं रोकने का हम काम करेंगे। कहने के लिए बहुत सारे बात हैं, क्योंकि अभी पटना जाना है, कल हम लोग को फिर ग्यारह बजे पार्टी कार्यालय में बुलाहट है, कर्पूरी जयंती होना है, तो इस।